ये है बगीचे का सबसे खुबसूरत फूल गुलाब ये एक ऐसा पौदा है जो सभी प्लांट लवर्स के गार्डन में जरूर होता है गमले में गुलाब का पौदा होगाना बहुत यासान होता है और अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखें तो आपका रोज प्लांट हेल् सेम प्रॉब्लम के बारे में सवाल पूछा कि उनके पौधे में सिर्फ शुरुवात में ही फूल आए इसके बाद या तो फ्लावरिंग बहुत कम हो गई या बंद हो गई तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऐसा क्यों होता है और इसका क्या सोलूशन है आज के इस वीड अगर आप अभी अपने गुलाब के पौधे में इन तीन कामों को करेंगे तो यह मेरी गैरेंटी है कि इसमें इतने फूल आएंगे कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे वीडियो के आखिर में मैं पौधे को हरा भरा रखने और फ्लावरिंग बूस्ट करने की पांच क्विक भी बताऊंगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अक्सर लोग गुलाब का पौधा लाकर लगा तो लेते हैं लेकिन इसकी देखभाल का सही तरीका ना जानने के कारण थोड़े बहुत फूल आने के बाद फूल आना बंद हो जाते हैं पर आप इन तीन सिंपल ट्रिक्स से ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं बरसाथ के मौसम में ज्यादा मौश्चर की वज़ा से गुलाब के पौधे का बुरा हाल हो जाता है सरदियों आते आते पुराने पत्ते ब्राउन होकर खराब हो जाते हैं और गिर जाते हैं सरदियों की शुरुआत में गुलाब के पौधे की कटिंग करने से इसमें नई ग्रोध शुरू हो जाती है और गुलाब के पौधे की ये खासिया थे कि इसमें हमेशा नई उगी हुई ब्रांचेज में ही फूल आते हैं इसलिए गुलाब को हर साल कटिंग की जरुवत होती है। रोज प्लांट की कटिंग इसकी वेराइटी और एज के हिसाब से की जाती है। कटिंग या प्रुणिंग का सबसे अच्छा समय दिसंबर और जगवरी का महीना होता है क्योंकि फरवरी मार्च में गुलाब फुल फ्लावलिंग पर होता है। दोस्तों गुलाब की दो तरह की प्रुणिंग की जाती है। hard pruning और soft pruning जैसे कि ये छोटे फूल वाला गुलाब है जिसमें पतली ब्रांच होती है और ये पौधा बुशी होता है इसमें बंच में फूल आते हैं और इसकी पतिया भी छोटी होती है इस तरह की varieties में हमें soft pruning करनी होती है शार्प cutter को spirit या sanitizer से disinfector लीजिए अब सभी लंबी और पतली branches को काट दीजिए कटिंग के बाद cuts पर fungicide या healthy powder जरूर लगाईए नहीं तो इसी cut वाली जगा से fungus लगेगी और ये ब्रांच थोड़े दिनों बाद सूख जाएगी heart pruning ऐसी varieties में की जाती है जिनकी branches लंबी और मोटी होती है पत्तियां बड़ी होती है और इन में बड़े फूल आते हैं एक साल या उससे बड़े पौधे में heart pruning करनी चाहिए sharp pruner को disinfect कर लीजिए ध्यान रहे कि जब आप एक पौधे के बाद किसी दूसरे गुलाब के पौधे की cutting करें तो भी cutter को disinfect करना न भूलें नहीं तो एक गुलाब के पौधे की बिमारी दूसरे पौधे में लगने के chances होते हैं सभी मोटी branches को इस तरह से 45 degree cut लगा कर काट दीजिए अब अगर मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूगा तो पानी लगने से इन cuts से die back बिमारी और fungus infection शुरू हो सकता है इसलिए cutting को fungus से बचाने के लिए मैं एक चम्मच साफ fungicide powder में थोड़ा पानी मिला कर पतला paste जैसा बना लेता हूँ अब इस paste को एक brush की मदद से पूरे plant पर अच्छी तरह से लगा दीजिए खास तोर पर उपर वाले cuts पर इस तरह से नीचे से लेकर उपर तक पेर पर fungicide लगाने से मिट्टी से भी fungus या केड़े पौधे के उपर नहीं आते गमले में लगे गुलाब के पौधे की पुरानी मिट्टी से nutrition खतम हो जाता है इस तरह के पौधे की root growth slow हो जाती है और मिट्टी सक्त होने लगती है जिसकी वज़े से drainage अच्छा नहीं होता और root rot याने जड़ों के गलने से पौधा खराब होने लगता है healthy पौधे के लिए साल में एक बार मिट्टी को recharge करना चाहिए और दो साल में एक बार पौधे को गमले से निकाल कर बड़े गमले में report करना चाहिए क्योंकि नई मिट्टी में नई जड़े निकलेंगी और healthy roots का मतलब धेर सारे full soil recharge करने के लिए गमले के किनारों से 5-6 इंच गहरा खोद कर पुरानी मिट्टी को निकाल लीजिए इस काम को ध्यान से कीजिए जिससे जड़ें damage न हो इसमें दो मुठी नीम खली powder डालिए अब नई मिट्टी लेकर उसमें 2-3 मुठी अच्छी तरह से सड़ी हुई गोबर की खाद मिलाकर गमले में भर दीजिए cutting के बाद इन्हें full sunlight में रखिए ध्यान रहे कि पौधे में पत्तिया नहीं है इसलिए इसे बहुत कम पानी देना है पानी सीधे गमले की मिट्टी में ही दीजिए ब्रांचेस के उपर से पानी नहीं डालना है दस दिन औबाद इसमें ठेर सारी नई शूट्स निकलना शुरू हो गई है हर एक शूट में नई ब्रांच निकलेगी और हर ब्रांच में flowering होगी नई निकली हुई पत्तियों पर एफिड्स, मिली बग्स और स्पाइडर माइड्स जैसे कीट लगने के ज्यादा चंसे होते है इसलिए स्प्राउटिंग होने के हर दस दिन में एक बार नई पत्तियों पर नीम ओल ज़रूर स्प्रे करें हाड प्रूनिंग के एक महीने बाद आप देख सकते हैं पौधा कितना बुशी हो गया है और इसमें कलियां भी आना शुरू हो गई है ये है रिजल्ट प्रूनिंग के दो महीने बाद का क्या जबरदस्ट हैवी फ्लावरिंग हो रही है इसमें अभी और भी नई ब्रंचेस निकल रही है जिनमें और भी कलियां आएंगी सौफ्ट प्रूनिंग के बाद इस सफेद गुलाब में भी भर भर के फूल आ रहे है गुलाब के पौधे हैवी फीडर होते हैं यानि अच्छी फ्लावरिंग लेने के लिए इन्हें समय समय पर न्यूट्रिशन से भरपूर खाद देना चाहिए खास्त और पर इस तरह की फ्लावरिंग स्टेज में पौधे को फूल बनाने के लिए काफी न्यूट्रिशन की जरूरत होती है अब मैं आपको बताऊंगा कि आप घर पर गुलाब के लिए कैसे न्यूट्रिशन से भरपूर स्पेशल खाद बना सकते हैं जो होगी 100% और्गैनिक इसके लिए आपको चाहिए एक किलो अच्छी तरह से सड़ी हुई पुरानी गुबर की खाद एक किलो वर्मी कंपोस्ट, एक मुठी बायोजायम ग्रेनियूल्स और एक मुठी सीवीड एक्स्ट्रेक्ट ग्रेनियूल्स अब इन सभी को अच्छी तरह से मिला लेते हैं ये सबी चीज़ें आपके आसपास की किसी भी बड़ी एग्रिकल्चर शॉप पर या Amazon.com पर online भी मिल जाएगी इस फर्टिलाइजर मिक्स से पौधे को nitrogen, phosphorus, potassium और सभी तरह के micronutrients मिल जाते हैं जिससे मिट्टी की conditioning होती है और overall growth बूस्ट होती है उपर के मिट्टी को थोड़ा खोद कर हलका lose कर लीजिए 12 इंच के medium size गंबले में महीने में एक बार दो मुठी इस fertilizer की डालिए गुलाब के पौधे में अक्सर पतियां इस तरह से पीली पढ़ने लग जाती है या brown होकर सूखने लगती है इसके कई करण होते हैं जैसे over watering, fungus infection, nutrition की कमी अगर fungus से पतियां खराब हो रही है तो एक लिटर पानी में एक चौथाई चमच fungicide powder मिलाकर हर 15 दिन में एक बार पौधे पर अच्छी तरह से spray कीजिए पतियां मुढने या पीली होने की सबसे common वज़ा होती है पौधों में magnesium और micronutrients की कमी इस कमी को पूरा करने के लिए पौधे को magnesium sulfate देना होता है इसे epsom salt भी कहते हैं ये पतियों का पीला पढ़ना, सिकुडना या मुढ़ जाने जैसी problems को 2-3 इस्तेमाल में ही खतम कर देता है epsom salt आपके आसपास की किसी भी agriculture shop पर आसानी से मिल जाएगा ना मिले तो amazon पर आप online भी order करके मंगवा सकते हैं गमले के किनारी की मिट्टी को थोड़ा खोद लीजिए अब एक चमच एpsom salt को गमले के किनारों पर बराबर डाल दीजिए अब इसे मिट्टी से cover कर दीजिए एक महीने बाद दोबारा एक चमच एpsom salt इसी तरह से दीजिए और आप देखेंगे कि एक दो महीने में नए पत्ते एकदम हरे भरे और healthy आने लगेंगे गुलाब के पौधों में लगने वाली सबसे common बीमारी होती है dieback disease ये बीमारी poor soil, ज्यादा पानी देने और पौधे को धूप कम मिलने के कारण होती है dieback एक fungus से होने वाली बीमारी है जिसमें पौधे की branches धीरे धीरे काली पढ़ना शुरू हो जाती है ये disease branch में उपर की तरफ से शुरू होकर नीचे की तरफ बढ़ती चली जाती है और थोड़े वी वक्त में पौधा सूख जाता है इसके इलाज के लिए infected branch जहां तक काली पढ़ गई है उसके एक इंच नीचे से sterilize किये हुए cutter से इस तरह से 45 degree cut लगा दीजिए कट किये हुए हिससे पर fungicide का paste बना कर जरूर लगाईए पौधे को full sunlight में रखिए और पानी सिर्फ मिट्टी सूखने पर ही दीजिए अगली common rose disease है black spot disease black spot disease भी एक fungal disease है जिससे पत्तों पर इस तरह के काले धब में बनते जाते हैं ये बिमारी होती है over watering ज्यादा moisture और धूप की कमी के कारण इसके इलाज के लिए पौधे को ऐसी जगा पर रखिए जहां 6-8 घंटे की धूप आती हो सभी infected पत्तियों को तोड़का destroy कर दीजिए मिट्टी पर गिरी बिमार पत्तियों को भी हटा दीजिए एक लिटर पानी में 2 ml CONSEC plus systemic fungicide मिलाईए आप कोई भी hexaconazole 5% वाला fungicide ले सकते हैं हर चार दिन में इसे पूरे पौधे पर अच्छी तरह से spray कीजिए इस treatment को चार बार याने की 16 दिन तक करना है rose leaf curl बिमारी में पत्तियां इस तरह से मुढने लगती हैं और नई पत्तियां भी आते ही सिकोडना शुरू हो जाती हैं छोटी छोटी shoots भी इस तरह से सूख कर जल जाती हैं ये होता है thribs और white flies नाम के छोटे insects के कारण thribs की वज़ा से ही blind shoot की problem भी पौधे में आने लगती है blind shoots का मतलब ऐसी stems होती हैं जिनकी ग्रोध रुख जाती है बीमारी की शुरुवात होते ही पौधे के treatment के लिए सभी blind shoots और पत्तियों को काटका destroy कर दीजिए अब आपको चाहिए imida cloprid 17% वाला कोई भी systematic fungicide एक लिटर पानी में 1.5 ml enumia systemic insecticide मिलाईए ये ना मिले तो आप कोई भी imida cloprid 17% insecticide ले सकते हैं इसे हर 7 दिन में एक बार spray कीजिए खास दर पर पत्तियों के नीचे जहां छोटे छोटे किले चुपते हैं गुलाब को अच्सी तरह से ग्रोव होने और धेर सावी flowering करने के लिए organic matter से भरपूर, rich और well-drained porous मिट्टी चाहिए होती है गुलाब के लिए best spotting soil बनने के लिए आपको चाहिए 50% garden soil, 30% vermicompose या अच्छी तरह से सड़ी होई गोबर की खास, 20% balurit बाकी flowering plants के comparison में गुलाब को उगाने में problems इसलिए आती हैं क्योंकि इसे थोड़ी ज्यादा care की जुरूरत होती है लेकिन अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखें तो आपका rose plant बिमारियों से बचा रहेगा और हमेशा healthy रहते हुए बढ़िया flowering भी करेगा रोज plant में बिमारी आने का सबसे बड़ा कारान होता है धूप की गमी गुलाब को shade में या ज्यादा humidity वाली जगह पर रखने से गमले की मिट्टी सूख नहीं पाती जिससे पत्तियों और जड़ों में fungus वाली बिमारीयां लगना शुरू हो जाती है इसलिए इसे हमेशा ऐसी हवादार जगह पर रखें जहां कम से कम 8 घंटे की धूपी से मिल सके सिर्फ तेज गर्मियों के मौसम में पत्तियों को जुलसने से बचाने के लिए गुलाब के पौधे को partial shade में या फिर green net के नीचे रखें रोज प्लांट में पानी देने का खास ध्यान रखना चाहिए 99% रोज प्लांट की बिमारियों की वज़े होती है over watering इस पौधे को कम पानी की ज़रुवत होती है पानी तभी दे जब चूने पर उपर की मिट्टी सूखी महसूस हो लेकिन मिट्टी को पूरी तरह से भी सूखने नहीं देना है इससे भी प्लांट की ग्रोथ रुख जाती है इसमें हमेशा थोड़ी नमी बनी रहनी चाहिए पत्तियों और फूलों के उपर से पानी नहीं दे इससे पत्तियों में फंगस का खतरा होता है पानी सीरे जड़ों में डाले महिने में कम से कम एक बार मिट्टी की गुड़ाई जरूर करें इससे न्यूटिशन गमले में नीचे तक पहुँचेगा पानी रुकेगा भी नहीं और ड्रेनेज भी अच्छा रहेगा अपने गुलाब के पौधे पर नजर रखें कोई भी प्रॉबलम देखते ही उसका ट्रीटमेंट तबी करें उसे नजर अंदाज ना करें क्योंकि प्रॉबलम बढ़ने के बाद ट्रीटमेंट मुश्किल होता है अगर आप हर 15 दिन में एक बार एक लीटर पानी में 5 एमेल नीम उयल मिलाकर रेगुलरली पौधे पर स्प्रे करें तो आप पौधो को ज्यादा तर बीमारियों से वैसे ही बचा सकते हैं गुलाब के फूल मुर्जा जाने के बाद उन्हें 2-3 पत्तों के साथ नीचे से इस तरह से काट दीजिए फूल के नीचे की unwanted branch पौधे का nutrition लेती रहती है इसलिए spent flowers को लगातार काटते रहने से नई shoots निकलती रहती है और flowering बढ़ जाती है अगर इन्हें नहीं कटा जाएगा तो इसमें rose hips बनने लगेंगे जिससे plant की energy इन्हें grow करने में waste होती है dead heading के बाद branches के cuts पर fungicide ज़रूर लगाएं क्योंकि खुले हुए cuts से die bag बिमारी लग सकती है ज्यादतर गुलाबों को जंगली गुलाब की stem के उपर bud graft करके उगाया जाता है ये मोटा हिस्सा grafting area होता है इसके नीचे से निकलने वाली branches जंगली गुलाब की होती है अगर इन्हें बढ़ते रहने दिया तो उपर की grafting वाली branches को nutrition नहीं मिलेगा और ये branches सूख जाएंगी इसलिए इन सकर्स को एकदम नीचे से ही काट दीजिए बरसाथ के मौसम में गुलाब के पौधे पर बीमारिया लगने का सबसे ज़्यादा चांस होता है गुलाब के गमले में कभी भी पानी रुका नहीं रहना चाहिए गमले का drainage होल हमेशा चेक करते रहिए वाटर लॉगिंग से बचने के लिए गमले में उपर तक मिट्टी भरिए अच्से drainage के लिए हर दस दिन में मिट्टी की गुडाई कीजिए उमीद है ये टिप्स आपके गुलाब के पौधे को बीमारियों से बचाने और हमेशा healthy रखने के लिए helpful होगा अपनी gardening related किसी भी problem के बारे में मुझसे direct chat करने के लिए मुझे please instagram पर follow करें instagram का link में description box और pin comment में भी दे रहा हूँ और ये है आज का comment of the week तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बता है वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share करें मेरे इस channel को please subscribe ज़रूर करें नए नए वीडियो का notification सबसे पहले पाने के लिए bell icon को प्रेस करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में thanks for watching and keep on gardening